जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CRPF tradesman की जो भर्ती निकल के आई हुई है। काफ़ी भाई इसमें कंफ्यूजन में है कि क्या हम इसमें दो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं या एक ही ईमेल आईडी से दो फॉर्म भर सकते हैं, या फिर अलग अलग अगर आईडी अकाउंट बनाकर हम फॉर्म अप्लाई करें तो क्या हमारा एडमिट कार्ड आएगा। ये सारी जानकारी आज के इस वीडियो में आप सभी को देने वाला हूँ। साथ ही मैं आपको ये बताऊंगा कि जो यहाँ पे नई भर्ती CRPF निकल के आई हुई है 148 पोस्टों पर। जी हाँ दोस्तों, जो नोटिस जारी किया गया है उस नोटिस में जिसमें बताया गया था आपकी एज बढ़ा दी गई है, आपकी वैकेंसी बढ़ा दी गई है, तो क्या जो वैकेंसी बढ़ाई गई है 148 पोस्ट, क्या उसमें अलग से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं? ये सारी जानकारी आज के इस वीडियो में आप सभी को देने वाला हूं। वीडियो कंप्लीट देखिएगा, ये वीडियो आपके ही लिए है और यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको देख लेना, ठीक है। क्योंकि अगर आप सभी इस वीडियो को मिस करते हैं या फिर अभी नहीं देखते तो आप सबका ही घाटा होने वाला है, ठीक है। सबसे पहले आप हम बात कर लें कि अगर आप भी CISF tradesman में जाकर देश की सेवा करना चाहते हैं और बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है कि 93,300 प्लस पोस्टों पर वैकेंसी निकल के आई हुई है, तो आप सभी इसमें फॉर्म अप्लाई जरूर करिएगा। चलिए ठीक है, अभी आपने यहाँ पे एज रिलैक्सेशन आपको मिल चुका है जो कि 3-3 साल का, आप सभी किसी भी कैटेगरी के हैं, जैसे मान लेते हैं आप जनरल के हैं तो जनरल का यहाँ पे 18 से लेकर 23 साल तक के बच्चे भर्ती दे सकते थे, लेकिन अभी यहाँ पे 3 साल की छूट मिलने के बाद वो 18 से लेकर 26 साल तक के भर्ती दे सकते हैं। उसी प्रकार से SC ST OBC का भी हो गया है। अगर SC अगर OBC यहाँ पे 26 साल तक देख रहे थे तो उसमें 3 साल और ऐड कर दीजिए, अब 18 से लेकर 29 साल तक OBC यहाँ पे भर्ती को आराम से दे सकते हैं, ठीक है। अब बात यह आती है कि जो इसमें नई भर्ती जो इसमें इंक्रीज की गई है कुछ पोस्टों पर, 148 पोस्टों पर नया पोस्ट इसमें लाके शामिल किया गया है, तो उसकी हाइट यहाँ पे कम कर दी गई, ठीक है। लेकिन सबकी हाइट कम नहीं है, जो नई भर्ती आई हुई है उसी में CRPF tradesman में 148 पोस्टों पर जो नोटिस जारी किया गया था उसमें साफ साफ बताया गया था कि देखिए सफाई कर्मचारी मिनिस्ट्रियल की भर्ती थी, मतलब ऑफिस वर्क है, वो जितनी भर्ती उसमें आई हुई है 148 पोस्ट वो ऑफिस वर्क है और उसमें 165 सेंटीमीटर आपकी हाइट मांगी गई है। और अगर रनिंग की बात करें तो आपका 1600 मीटर रनिंग है, वो भी 10 मिनट में क्वालिफाई करना होगा। 1600 मीटर है, 1 किलोमीटर है, ऐसे है मेरे दोस्त, लेकिन आपको 10 मिनट का समय इसमें दिया जा रहा है। आप सभी पैदल चलकर भी उस रनिंग को क्वालिफाई कर सकते हैं। तो अगर आपकी हाइट थोड़ी कम है, 165 है, तो आप सभी 148 पोस्टों में फॉर्म को आवेदन कर दीजिएगा, ठीक है। अब बात यह आती है कि जो CRPF tradesman की भर्ती आई हुई है, अगर हम उसमें फॉर्म को आवेदन करें और दोबारा भी क्या फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपने एक अकाउंट बना लिया है, एक ईमेल आईडी, एक मोबाइल नंबर से, तो आपने एक फॉर्म उससे फिलअप कर दिया। सोचो आपकी उसी अकाउंट से हम दूसरा फॉर्म फिलअप कर दें तो ऐसा नहीं होगा।
CRPF ने साफ साफ नोटिफिकेशन में बता दिया है कि एक कैंडिडेट एक फॉर्म फिलअप कर सकता है, दो नहीं भर सकता, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। अब ऐसा नहीं है कि आपने ड्राइवर में फॉर्म फिलअप कर दिया, चलो हम दूसरा ईमेल आईडी बनाकर कुक में भी फॉर्म अप्लाई कर दें, ऐसा नहीं करना है। क्योंकि head constable ministerial and ASI की जो भर्ती निकल के आई हुई थी, मैं बात करूं मेरे तो CRPF में 1458 पोस्टों पर, उसमें काफ़ी बच्चे ऐसे किए थे और उनसे मेरी बात हुई, इसलिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। उसने बताया मेरे को कि मैं फॉर्म अप्लाई किया था पहले हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में, ठीक है, तो उस आईडी से दूसरा फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते, इसलिए मैंने दूसरा ईमेल आईडी और दूसरा मोबाइल फ़ोन नंबर से मैंने एक अकाउंट और तैयार कर लिया और मैंने एएसआई में भी फॉर्म को अप्लाई कर दिया, मतलब दोनों में अप्लाई कर दिया, एएसआई में अप्लाई कर दिया और साथ ही हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में भी अप्लाई कर दिया था। लेकिन जब एडमिट कार्ड आया ना, तो दोनों का एडमिट कार्ड नहीं आया, दोनों फॉर्म उनका रिजेक्ट कर दिया गया, ठीक है। तो इस कारण से आप ये चालाकी बिल्कुल मत करना यहाँ पे कि मैं दूसरा आईडी बनाकर और दूसरा फॉर्म भी यहाँ पे फिलअप कर दूँ, 2 4 3 4 5 6 7 8 फॉर्म फिलअप कर दूँ, ऐसा नहीं करना है। कोई भी एडमिट कार्ड आपका नहीं आएगा, सारे फॉर्म आपके यहाँ पर रिजेक्ट कर दिए जाएंगे और आपकी उम्मीदवारी यहाँ पे रद्द कर दी जाएगी CRPF ट्रेड्समैन से, ठीक। तो ऐसी गलती आपको नहीं करना है, आप एक ही फॉर्म फिलअप करिए, उसी के लिए तैयारी करिए और उसी में आपको सिलेक्शन होगा, ठीक। तो मैं आशा करता हूँ आपसे मेरी बात को समझ गए होंगे। और उस नोटिस को लेकर जिसका कंफ्यूजन था कि 165 सेंटीमीटर हाइट किसकी लगने वाली है, तो मेरे दोस्त जो नोटिस में 148 पोस्टों पर नई भर्ती आई हुई है जिसमें, उसमें आपकी हाइट 165 मांगी गई है, ना कि अदर ट्रेडों में। जो अदर ट्रेड यहाँ पे निकल के आई हुई थी 92 9200 पोस्टों पर, उसमें कुछ नहीं है, सेम वैसे ही है, 170 सेंटीमीटर हाइट है, सब कुछ है। लेकिन जो नोटिस में जो नई वैकेंसी बढ़ाई गई है 148 पोस्टों पर, उसमें आपकी हाइट 165 है, रनिंग है 1600 मीटर 10 मिनट में, तो मतलब ये सब इसमें बोला गया है। और आपकी जो नई भर्ती आई हुई है 148 पोस्टों पर, वो आपका ऑफिस वर्क है, कोई बड़ा काम नहीं है, ऑफिस में ही काम करना पड़ेगा, ठीक है। देखो उसमें लिखा गया है सफाई कर्मचारी मिनिस्ट्रियल, मतलब कि मिनिस्ट्रियल की जॉब है, बहुत ही आराम की जॉब है। अगर आप सभी उसे लेना चाहते हैं तो आप सबके लिए बहुत ही बढ़िया चीज़ है कि आप सभी की हाइट 165 मांगी गई है। अगर आपकी हाइट थोड़ी कम भी है तो फिर आप सभी CRPF के फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप सभी चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि मैं आप सबके लिए फ्यूचर में भी इस तरीके से अपडेट हमेशा लाता रहता हूं इस चैनल पर। तो मिलते हैं सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।